नमस्तार दोस्तों मेरे नाम मेरे शिवाज बसीन और स्वागता आपका मेरे चैनल फॉर्स्ट इंश्मेंट तो इस चार्ट ऑफ द वीक की सीरीज का यह नेक्स्ट वीडियो है जो मैं आपको के सामने प्रेजेंट कर रहा हूं एक अच्छी न्यूस आई थी जो उसके बिसेस पे मैंने आपको के लिए स्टॉक सेलेक्ट कर रहा है बिकॉज इस स्टॉक के अंदर वीकली और मतली चार्ट पे ब्रेकाउट आया है लॉंग टर्म ब्रेकाउट आया है और यह न्यूस भी बहुत अच्छी है तो में उसके बार में आपको थोड़ा बहुत बता देता हूं तो दिल्ली गवर्मेंट ने रिडियूस कर दिया है सर्कल रेट्स बाइट्स बाइट्विंटी परसेंट फॉर सिक्स मन्स यह जो क्याबिनेट मीटिंग है फ्राइडे को वहां पर यह डिसीशन लेया गया है अब गाइस यह जो सर्कल रेट्स कम करे गए आप देख सकते हैं कि सबसे कहले डिमोनेटाइजेशन हुआ था डिमोनेटाइजेशन के टाइम पे भी रियल स्टेट पे बहुत जादा हम लोगों ने फॉल देखा था उसकी ग्रोथ अच्छी से नहीं हो रही थी वो सब्सक्राइब कर देखा तो जब गवर्मेंट इसके उपर स्टडी कर ली तो वो लोग ने एक डिसीजन निकाला कि हम लोग सर्कल रेट्स को 20% तक ड्रॉप कर देते हैं और उसके बाद जो रियल स्टेट है वो रिवाइफ हो सकती है तो इसी लिए इन्हें आपर ही करा थ अब आपको भी बता देता हूं कि सर्कल रेट होता गया सर्कल रेट एक मिनिममम डिजिटेट प्राइस होता है फॉर पर स्क्वार मीटर और पर स्क्वार फीट और लांड अव दव प्रॉपर्टी जो भी होती है उस पे जो ट्रांजेक्शन हम पे करते हैं तो यानि कि गाद भी आप कोई land या property खरीतते हो तो आप वेको कि स्क्वार करने के लिए स्क्वार में इस परसेंट वडिए ऑक्राइन Byड पड़ते हो तो आपको जब स्क्रॉण करेंगे तो एनृति लाक्स ऑंगा आपको 6 यह 4 परसेंट देना पड़ता है वहांपर रिजिट्रेशन स्टमीड करें इस से लोग अब ज्वार दाट करें तो इसी वजह से जो डिमांड वह और जादा increase करेगी and हम लोगों लग सकता है कि real state पे अच्छा revival दुबारा आ सकता है so इसी लिए हम लोग ने वीडियो बनाई है and इस वीडियो पर मैं एक stock के बारे में बात करने वाला जो real state से ही है and उस stock का नाम है DLF so DLF के charts की तरफ बढ़ते हैं and charts की तरफ देखते हैं कि किस तरीकी से stock perform कर रहा है and I think within two to three weeks यह बहुत अच्छा performance दे सकता है so charts की तरफ बढ़ते हैं हम मिलते हैं so start करते हैं DLF में अपनी analysis and देखते हैं कि किस तरीकी से stock performance दे सकता है within coming weeks so सबसे पहले मैंने मंतली chart open कर रखा है मंतली chart पे हम लोग चलते हैं and देखते हैं कि किस तरीकी से आपर कौन सा pattern form हो रहा है Fibonacci's के through test करेंगे कि कौन से कौन से resistance हमें face करने को मिल सकते हैं okay so सबसे पहले मैं Fibonacci retracement draw करना चाहूंगा that is from top to bottom okay so from top to bottom मैंने Fibonacci retracement draw कर दिया and जो higher side में हमें एक resistance देखने को मिल रहा है that is 236.23.6% का Fibonacci retracement level but I think कि यह जादे important नहीं होता जो जादे important levels होते हैं that is 38.2, 50 and 61.8% Fibonacci retracement level so I think कि यह इसको भी cross कर जाएगा but अगर हम लोग buy अभी भी करते हैं that is the price is 305 रुपीज और जो उपर resistance है that is 348 रुपीज so almost हम लोगों को 40 points तक की एक up move मिल जाएगी और वो भी अराम से 12% से उपर ही है तो यहाँ पर हम लोगों को अच्छी opportunity मिल रहे है but I think कि इससे price उपर जा सकता है and अब भी अच्छी रुपीज को हटाते है because our next target is 500 points okay so trend lines का use करते है and trend lines का use करते वे जो मैंने pattern find करा था let me show you that is this अब देख सकते हैं जिस level से मैंने trend line को draw करा है that is December 1, 2010 so almost 9 year एक range के अंदर यह consolidate करा है 9 year यह particular stock not 9 year आप देख सकते हैं almost 12 year यह particular stock on a monthly time frame it's making lower lows and lower highs यह lower highs फोर्म कर रहा था and after 12 years it's break its lower high and form its higher high let me show you आप देख सकते हैं यहापर यह stock fall करा अप move करा previous high को break नहीं करा नीचे आ गया उसके बाद फिर उपर गया अपने previous high को break नहीं करा exact stock दुबारा नीचे आ गया उसके बाद फिर उपर गया अपने previous high को break नहीं करा and stock दुबारा नीचे आ गया again previous high को break नहीं करा and stock नीचे आ गया तो यह क्या बता रहा है that it's making lower highs मतलब उपर जाने में इसको बहुत ज़्यादा problem हो रही है yes, यह नीचे से उपर भी definitely shift हो रहा है but उपर जाने में दिक्कत हो रही है and हम उपर जाएगा तभी by initiate कर भाएंगे but this time it's break its previous lifetime high मतलब previous swing high को भी break करा उससे previous swing high को मतलब पूरे अगर आप देख सकते हैं तो almost almost 9 साल के एक range को consolidate को break करके उपर गया है 9 साल के high को break करके उपर गया है so yes, यहाँ पर एक बहुत अच्छी momentum हमें देखने को मिल सकती है this particular stock के अंदर and let me show you कि एक तरीके का pattern भी form होर रहा है just wait a second yes, आप यहाँ देख सकते हैं कि एक head and shoulder type of pattern यहाँ पर form कर रहा है and I think कि इस level से stock उपर बहुत अच्छे level से जा सकता है बहुत बढ़ी आप ब्रेकाउट हमें देखने को मिला है बतलब previous month हम लोगों ने देखा था कि इस ब्रेकाउट को उपर closing दी थी but eventually वो उसके नीचे बंद हो गया था but आज बहुत अच्छी sharp up move में देखने को मिली है so yes, I think कि this particular stock is very bullish और यहाँ से यह almost 350 plus तके levels भी दिखा सकता है so stock को please मत बूलेगा and I think कि आप लोगों अच्छे levels दे सकता है okay so एक बाद weekly charts पे चलते हैं and weekly charts पे study करते हैं कि कुछ और interesting facts अगर हमें देखने को मिल जाए इस particular stock के अदर okay so यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस particular stock ने करा किया let me show you say so आप देख सकते हैं इस particular stock एक range के अंदर यही पर भी काम कर रहा था that is this range इस range के अंदर काम कर रहा था इस range के इसने weekly candle पे breakout दिया breakout दिने के बाद इसने retest करा retest करने के बाद हम लोगों ने देखा continuous momentum हमें उपर या upside की दुरूख देखने को मिले तो यानि कि this particular stock is making higher highs and higher lows on a weekly time frame आप यहां से देख सकते हैं almost till 2020 की starting से ही higher highs and higher lows form कर रहा है and उसके बाद अब आप देख सकते हैं कि यहां पर एक अच्छा breakout हमें देखने को मिला है एक confirmation मिला है with a retest and उसके बाद दुबार आप move start कर रहा है so I think कि यह वाला particular stock हम लोगों को अच्छी movement दे सकता है और I think कि यह वाला particular stock 350 के ऊपर अगर weekly या monthly candle close कर जाता है तो और भी अच्छी levels हम लोगों को देखने को मिल सकता है तो जिस तरी कि सब लोगों ने circle rates के अंदर cut देखा है और चाहँ रिवाइफ करने हैं real estate sector को तो I think कि यह stock सबसे ज़्यादा बढ़िया है bet करने के लिए और यह वाला stock आप लोगों अच्छे returns दे सकता है So I hope अगर आप लोगों को इस stock अच्छे rates में मिलता है तो आप लोगों इस पर start करें अपनी swing trading and मैं definitely buy करने के बारे मैं सोचूँगा मंदे को अगर मुझे अच्छे levels पर मिलता है So हम लोगों मिलते हैं वीडियो के आखरी में So I hope आप लोगों को हमारी analysis पसंद आई होगी जो news के basis पर हम लोगों आप लोगों को चार्ट of the week प्रेजेंट कर रहा है So आप दिख सकते हैं कि almost 9 years के बाद आप लोगों ने एक चैनल का breakout देखने को मिले था DLF के अंदर So I hope कि अगर हांसी बढ़ना स्तार्ट करता है तो almost 10-15 से 20% तक की movement within 1-2 weeks दे सकता है And 2 weeks के अंदर 20% is not so bad So I think कि आप लोग इस पर invest करें अपनी थोड़ी बहुत analysis खुद भी करें थोड़ी बहुत practice करें तभी आप लोग सीख पाएंगे अगर आप लोग हमारी analysis के दूर्प rate करें तो मैं आपको suggest करूँआ कि आप थोड़ी quantities पर ही काम करेंगा Okay, so मैं बिकता हूँ आप लोगों के से अगली वीडियो पर मैं शिवांज भसी साइन का